हेलो एबरीवन वेलकम वेक टू मैं चैनल फैंस आज की इस वीडियो में मैं इंग्लिश स्टोरी रीट करूंगी और साथ में इसका हिंदी मीनिंग भी लिखती जाऊंगी जिससे कि आपको समझने में कोई दिक्कत नहों तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस्टोरी का टाइटल है दो ग्रीडी लीटिल वर्ड दो ग्रीडी ग्रीडी मीन्स होता है लालची लीटिल छोटा वर्ड पक्षी लालची छोटा पक्षी की ये कहानी है वन डे मीन्स एक दिन और ग्रीडी वर्ड वेंट टू दो क्यून वर्ड एंड टोल्ड हर एवावट सम् ब्लॉक काट्स और ये आठ की लिए जो किसी भी नावन में कंसोनेंट साउंड आता है तो उससे पहले आठ की लिए लगता है इसका मतलब एक होता है एक ग्रीडी लालची वर्ड चिरियं या फिर फक्षी गु मिस जाना वेंट मिस गया गु वेंट परस्ट इंडिफिने टेंस तू मिस क्या पास क्यून रानी क्यून मिस रानी फक्षी वर्ड मिस फक्षी एंड और टूल्ड टिल मीस का ना टूल्ड मीस कहा हर उशे इवाउट सम ब्लोक के बारे में इवाउट मीस के बारे में सम कुछ ब्लोक ब्लोक मीनस होता है बैल काट्स मीनस होता है गारी बैल गारी बैल गारी के बारे में बताया एक लालची पक्षी गया रानी पक्षी के पास और कहा उसे इवाउट सम ब्लोक कुछ बैल गारीओं के बारे में सी सेड उसने कहा सेड मीस कहा न से मीस कहा न सेड मीस कहा इट इज उसेफ ये इज मीनस है और सुरक्षीत और सुरक्षीत तू गो दियर तू गो जाना दियर वहाँ रानी पक्षी बोली कि वहाँ जाना असुरक्षीत है इज एनी वर्ड माइट गेट हीट वाइद विल्स इज क्योंकि एनी कोई वर्ड फक्षी माइट मीस सकना होता है कोई फक्षी गेट हीट चोट पहुँच सकता है माइट मीस सकता है हैं चोट वाइद विल्स वाइद मीन्स के द्वारा विल्स मीन्स फहियां इज एनी वर्ड क्योंकि इज मीन्स क्योंकि कोई फक्षी को चोट हो सकता है वाइद विल्स फहियां के द्वारा दा क्यून वर्ड तोल्ड दा अधर्स नॉट तो गो देर क्यून रानी वही रानी फक्षी क्यून वर्ड रानी फक्षी तोल्ड मीन्स कहा अधर्स दूसरों को नॉट तो गो नहीं तो मीन्स के लिए गोमिस जाने देर वहां रानी फक्षी कहा दूसरों को कि वहां नहीं जाने के लिए दो गीडी वर्ड अल्वेज वेंट एलॉन लाल ची वर्ड चीरियां या फिर फक्षी अल्वेज हमेशा गोमिस जाने वेंट मींस जाती थी पास्ट इंवेज लॉन अल्वेज वन दे एक दिन एट गोट हीट वाई दो विल्स ऑफ दो काड एट ये गोट हीट वाट विल्स ऑफ दो काड एट ये दो करेड लेट चोट पंग्चा या फिर चोट प्रापत किया चोट पंग्चा वाई दोवेज वाई डी मींस के द्राण विल्स वेज मींस पईया एक दिन पैहं के द्राण चोट पंग्चा ओफ दो कारड चाइट गारी गारी के पफाहिया से चोट पहुंचा and or and or lay injured lay means परा रहा ना परा रहा परा रहा injured घायल होकर या फिर जक्मी होकर वें जब he did not वा पास्ट इंदिफिनित जका निगेटिव संटेंस नहीं रिटर्ण वापिस आया जब वा रिटर्ण वापिस नहीं आया दो अधर वर्स लुट पर हीम and found him poorly hot on the village road दो अधर दूसरा वर्स पक्षी या फिर पक्षियां लुक्ट ढूंडने लगा फर हीम उसे and or found ग्याद किया अधर खोजा हीम उसे poorly hurt बुरी तरह से ग्याद किया हीम उसे poorly hurt बुरी तरह से क्या था घायल था परा हुआ था on the village on means for village means गाउ road रास्ता जब उसे डुनडा तो वो गाउ के रास्ते पर बुरी तरह से परा हुआ था the queen said the world had suffered because of its greed the queen the queen said the word पक्षी से पक्षी के पास suffered cust the queen said the word the queen said the word रानी कही पक्षी के पास suffered cust है because क्योंकि cust है या फिर cust था ed ला गया past tense क्योंकि क्योंकि अफ इट्स ग्रीड यह है ग्रीड लाल जी इस इस स्टोरी से में मोरल क्या मिलती है तो मोरल मिलती है और ग्रीड एंड शिल्फिस फर्षन अलवेज सफर्ष और एक ग्रीड लाल जी एंड और शिल्फिस स्वार्थी फर्षन वेक्ती अलवेज हमेशा सफर्ष कस्ट से गुजरता है एक लाल ची और स्वार्थी जो वेक्ती हो तो हमेशा कस्ट से गुजरता है एंड फ्रेंट्स कैसी लग यह स्टोरी आप हमें कमेंट करके बताए एंड इसी तरह की वीडियो चाहिए तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पसंद आई हो वीडियो तर लाइक कीजिए अब मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो तक्स एक्ट रवचित वीडियो